नमस्कार दोस्तों लॉगड़न 4.0 स्टार्ट हो चुगा है और जैसे कि पहले भी कई दिक्कत थी आज भी कई दिक्कत है बारिश पास में है सैंड की अवायलेबिल्टी कम हो सकती है और अभी भी सैंड अवायलेबल नहीं है तो क्या क्रस्ट सैंड या फिर मैनुफेक्टर स सैंड एक अल्टरनेटिव या सब्स्टेट्यूशनल अप्शन होगा इसे के बारे में बात करेंगे पूरी डिटेल में इसके बारे में आपको दूंगा वेल्कों चैनल काईस आयाम शांद कातर यूर वोस्ट यूर वाचिंग इनोवेटिव डिजाइन हम इनको तीन चीज या जुडाई के लिए मैनुफेक्ट्रिंग सैंड हम यूज कर सकते उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी बस इसमें यह है कि आपको पानी की मात्रा बढ़ानी पड़ेगी नॉर्मल सैंड में क्या होता है कि वाटर का लेवल अल्रेडी होता है हर सैंड को एक वाटर की लेयर होती तो उसको डिफिकल्टी नहीं आती मिक्स होने में manufacturing sand में क्या होता है घर्शन के कारण और यह artificial sand होने के कारण इसमें पानी की मात्रा नहीं होती इसलिए इसमें extra पानी यह हमें add करना पड़ता ऐसी कोई भी लेयर इसमें नहीं होती है हमें इसमें extra water का add करना पड़ेगा दोस्तों अगर manufacturing sand को हम plaster के लिए यूज करेंगे तो उसकी जो finishing है वो proper नहीं आती कई जगे पर हमने देखा है कि जब हम water add भी करते हैं तबी भी उसकी जो finishing होती है वो proper नहीं आती है उसके लिए experts recommend करते हैं एक solution जो हमें उसको add करना पड़ेगा at the time of plaster उसकी का नाम है Razon Master Plaster MPCS यह solution आपको उसमें add करना है और इसके जो results आएंगे उसका जो finishing आएगी वो उसी तरीके से आएगी जैसे normal sand किया आती है इसी तरीके से concrete बनाने के लिए manufacturing sand का use किया जा सकता है बड़ उसके लिए एक research conduct किया गया था जिसमें 1% से लेके 99% तक के replacement किया गया था manufacturing sand का normal sand से इस research में पाया गया कि 30% से 50% अगर हम manufacturing sand को replace करते हैं normal sand से तो इसकी जो strength है वो बढ़ सकती है जिस इलाके में normal sand की availability बहुत कम रहती है बहुत costly होती है उसमें manufacturing sand हम 30% से 50% तक की replace करके उस concrete की stability है वो increase कर सकते बट इसके कुछ फायदे भी है manufacturing sand बहुत locally available हो जाती है बहुत कम rate में available हो जाती है as compared to normal sand उसके बाद ही जो waste निकलता है manufacturing sand मेंसे वो बहुत ही negligible होता या फिर होता ही नहीं है इसलिए manufacturing sand कई जगे पर रिफर किया जाता है तो यहीं कुछ बाती थी दोस्तों अगर कुछ लागे तो प्लीज कमेंट करिएगा प्लीज बताइएगा कि आपको कैसा लगा है यह video thank you so much